Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि भूल कर भी सोमवार को आपको क्या-क्या कार्य नहीं करने चाहिए। तो आइए जानते हैं। सोमवार का दिन वैसे तो भगवान शिव का दिन होता है, लेकिन सोमवार का दिन अगर हम बात करें तो चंद्रदेव को भी समर्पित होता है। सोमवार का दिन अगर हम बात करें तो यह दिन बहुत ही महत्वपूर्ण दिन होता है सातों दिनों में, क्योंकि इसी दिन से हमारे काम की शुरुआत होती है। संडे का दिन जो होता है वह छुट्टी का दिन होता है और सोमवार यानी monday से हम लोग काम करना जो है चालू करते हैं। तो भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए वैसे तो कई तरह के उपाय करे जाते हैं, लेकिन सोमवार का दिन भगवान शिव को और माता parvati को क्रोधित भी कर सकता है, क्योंकि अगर आप लोग भूल कर भी कुछ कार्य करते हैं उस दिन, तो उस दिन आप लोगों को हानि हो सकती है। जैसे कि किसी दूसरे के धन और स्त्री पर भूल कर भी सोमवार के दिन नज़र ना रखें, चोरी करना, जुआ खेलना, माता-पिता और देवी देवताओं को सम्मान ना करना एवं साधु संतों से अपनी सेवा करने वाले व्यक्ति से भगवान अप्रसन्न रहते हैं। ऐसे में इन कार्यों का त्याग करने का संकल्प लेकर सोमवार के दिन भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए कुछ खास उपाय भी करने चाहिए। सोमवार को सुबह उठ के स्नान करके भगवान शंकर और माता parvati और नंदी भगवान को गंगा जल और पवित्र जल चढ़ाएं। सोमवार के दिन शिवजी को खास तौर पर चंदन, अक्षत, बेलपत्र, धतूरा या आप लोग उनको आंकड़े के फूल भी चढ़ा सकते हैं। ये सभी चीज़ें भगवान शिव को अति प्रिय है। आप लोग महामृत्युंजय मंत्र का जाप भी सोमवार के दिन 108 बार करेंगे तो आपका जो एक तरीके से अगर देखा जाए कुंडली में अगर चंद्र देवता किसी गलत स्थान पे बैठे हैं और आपको बुरा असर पहुंचा रहे हैं तो वह जो बुरा असर है वह भी समाप्त होगा। वैवाहिक जीवन के अलावा भी सोमवार का व्रत अगर हम बात करें तो हितकारी माना जाता है। अगर हम बात करें मान्यताओं के अनुसार इस दिन वैसे तो भोलेनाथ की पूजा करने का विधान होता है, लेकिन लोग भगवान की पूजा के साथ-साथ इस दिन व्रत आदि भी करते हैं। विशेष तौर पर इस दिन दंपत्ति अगर मंदिर में जाके पूजा अर्चना करते हैं तो उनका वैवाहिक जीवन भी सुखमय होता है। अगर हम बात करें इस दिन आप लोग एक कार्य और करें, शंख जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण हमारे हिंदू धर्म और पूजा पाठ में माना गया है, इस दिन आप शंख भी बजाएं तो भी आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा।
अगर हम लोग बात करें तो सोमवार के दिन आप लोग अगर शिव जी की पूजा में चावल चढ़ाते हैं तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि चावल खंडित या टूटे हुए नहीं होने चाहिए। इस दिन आप लोग किसी मीठी चीज़ का सेवन करें और वह मीठी चीज़ सफ़ेद रंग की हो तो अति अच्छा है। साथ ही साथ हम आपको यह भी बताना चाहते हैं कि सोमवार के दिन मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल भी ना करें और किसी को, चाहे वो बुज़ुर्ग हो चाहे वो आपसे उम्र में छोटा हो, उनको बिल्कुल भी भूल कर भी आप लोग सोमवार के दिन तंग ना करें। ऐसा करने से चंद्रमा क्रोधित होता है, आपकी माँ की और आपकी दोनों की तबीयत बिगड़ सकती है। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedy subscribe कीजिए। धन्यवाद।